नमस्कार दोस्तों, मैं MithunSingh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। करंट अफेयर्स की ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ अपने दोस्तों तक इसे शेयर करें और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। सबसे पहले यहाँ से आपको दिखेगा कि हाल में ही किस देश के दूत ने सीतारमन से मुलाकात करी है। निर्मला सीतारमन जो कि हमारी एफएम है, यानी कि फाइनेंस मिनिस्टर। देखिए ये क्वेश्चन आएगा नहीं, ऐसे बहुत सारे मीटिंग्स होते रहते हैं, लेकिन क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि श्रीलंका के प्रधानमंत्री कौन है अभी और राष्ट्रपति कौन है। यहाँ पे बहुत सारा क्राइसिस चल रहा था श्रीलंका में, तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके आप प्रेसिडेंट का नाम और प्राइम मिनिस्टर का नाम नीचे ज़रूर बता दें कि श्रीलंका के करंट प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट कौन है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आपको बस ये बताना है कि किस केंद्रीय मंत्री ने कश्मीर नगर पार्षदों के लिए अभिविन्यास कार्यशाला को संबोधित किया है। वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिए जम्मू एंड कश्मीर से जो भी जीके ऐप बनेगा ना, क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पुटअप होंगे। तो देखिए यहाँ से आपको दिखेगा इमेज में, यहाँ से आप देख लीजिए वर्कशॉप किया गया है कश्मीर की जो म्युनिसिपल है वहाँ से, और ये यहाँ से आपको दिखेंगे डॉक्टर जितेंद्र सिंह। जी हाँ, जितेंद्र सिंह की इमेज आप यहाँ से देख सकते हो, ये सेंटर में बैठे हुए हैं जितेंद्र सिंह, और इन्होंने जो है इन्हें संबोधित किया है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। आपको ये बस ये बताना है किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सभी सरकारी खेल सुविधाओं को खिलाड़ियों के लिए रात 10 बजे तक खुला रखने का आदेश दिया है। ये क्या दिल्ली है, सिक्किम है, तमिलनाडु है या उत्तर प्रदेश है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ये है अरविंद केजरीवाल, यानी कि दिल्ली। अब आप बोलोगे कि ये 10 बजे का क्या माजरा है। देखिए रे जो भी स्टेडियम होते हैं ना, खेल वाले स्टेडियम, 8 या 9 बजे बंद हो जाते हैं। तो यहाँ पे एक बड़ी सी दुर्भाग्य वाली घटना हो गई कि एक आईएएस ऑफिसर थे, वो अपने कुत्ते को घुमाने के लिए उन्होंने स्टेडियम को बंद करा दिया था। तो दिल्ली सरकार के पास ये बात पहुंची तो उन्होंने उस आईएएस का तबादला करा दिया और 10 बजे तक खिलाड़ियों को प्रैक्टिस करने के लिए स्टेडियम को ओपन रखने का आदेश जारी कर दिया, ऑर्डर जारी कर दिया। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। आपको बस ये बताना है कि किस देश ने अपने फॉरेन टूरिस्ट को 2 साल के बाद जो है ओपन कर दिया है। तो देखिए यहाँ से आपको दिखेगा जापान। जापान में बहुत सारे कोविड केसेस हो, शुरू हुए हो गए थे, जिसके कारण इन्होंने अपने आप को लॉक कर रखा था। तो फाइनली जापान भी जो है विदेशी पर्यटकों के लिए जो है अपने कंट्री को ओपन कर रहा है। राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी। एक एडिशनल क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, जापान के अभी के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो कौन है, नीचे कमेंट करके आप बताइएगा। और हाल में ही वहाँ पे एक पूर्व प्रधानमंत्री को शूट डाउन कर दिया गया था, गोली मार दी गई थी, उनका नाम क्या है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से जरूर कर दें, एग्जाम में आने वाले क्वेश्चन है ये। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। कठिन दौर के बीच समर्थन के लिए किस देश के पीएम ने किस देश के पीएम ने भारत को धन्यवाद दिया है? जापान, न्यूजीलैंड, श्रीलंका या कनाडा? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से आप देख लीजिए, श्रीलंका पीएम thanks India. इसका रीज़न क्या है ना कि श्रीलंका में आपको भी पता है कि बहुत सारा क्राइसिस चल रहा है, सरकार के पास डॉलर्स के जो डिपॉजिट हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, यहाँ पे पेट्रोल के लिए लंबी लंबी लाइनें लग रही है, लोगों को चावल दाल नहीं मिल रहा है, जिसके कारण यहाँ पे बहुत सारी सिचुएशन में प्रॉब्लम आ गई है because of China's debt trap. China ने इनको औने पौने दाम पे जो है लोन देना शुरू कर दिया और पूरे कंट्री पे वो कब्जा करने की कोशिश कर रहा है चाइना। तो इंडिया ने डेप्ट थ्रेट से बचाने के लिए श्रीलंका की मदद की बड़े भाई की तरह, तो वहाँ के लोगों ने, वहाँ के जो पीएम हैं उन्होंने भारत को धन्यवाद दिया, तो श्रीलंका इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके सामने ये रहा, किस देश के पूर्व पीएम ने फिर से भारत की तारीफ करी है? देखिए फिर से भारत की तारीफ करी है, यहाँ से आपको दिखेगा ये रहा आंसर पीएम इमरान खान। देखिए इमरान खान बार बार ये ऐसे बोलते रहते हैं कि देखिए यहाँ पे हमारा मुल्क, पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के बगल में इंडिया है, वहाँ पे पेट्रोल के प्राइस कम है, तो वहाँ के लोग अच्छे से रह रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें ये बीच बीच में करते रहते हैं। कौन? इनका नाम है इमरान खान। अगले यानी कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फिलहाल हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये पॉलिटिकल एजेंडा चलता रहता है, भारत के भी नेता ऐसे यूज़ करते हैं, पाकिस्तान के लोग भी ऐसे करते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। आपको बस ये बताना है पुरातत्वविदों ने यानी कि आर्कोलॉजिस्ट्स ने जो है डिस्कवर करी है एक मय शहर की खोज की है, तो ये कहाँ पे हुआ है? अमेरिका में हुआ है, यूके में हुआ है, मैक्सिको में हुआ है या कनाडा में हुआ है? देखिए यूके का मतलब यूनाइटेड किंगडम। इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से देख लीजिए आप, यहाँ से आपको देखिए माया सिटी आपको दिख जाएगा और ये कहाँ पे खोजा गया है, तो यहाँ से आपको राइट आंसर दिख रहा होगा, ये मैक्सिको में खोजा गया है। कहाँ पे खोजा गया है? मैक्सिको, यानी इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े उससे पहले आपको बता दूं, अगर आप ए ई ई एस की तैयारी कर रहे हो या NAVODAYA VIDYALAYA की तैयारी कर रहे हो, इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप ले सकते हो हंड्रेड रुपीज़ में। इसमें आपको two hundred plus question paper provide किया दिया जाएगा। एक और बात, अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं तो फोर नाइन नाइन में आप मुझसे नोट्स भी परचेज कर सकते हो, हैंड रिटन नोट्स, जो कि आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही फ्रूटफुल होंगे। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर लीजिए। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I MithunSingh, वहाँ से आप मुझे इंक्वायरी कर सकते हो regarding question paper and notes. आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर जो कि आपके सामने ये रहा, मोहाली में डैश के द्वारा दो नए खेल स्टेडियम होंगे। किस कौन समय में ये स्टेडियम शुरू हो जाएगा? जुलाई में, जून में, सितंबर में या फिर दिसंबर में? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ पे देख लीजिए, ये आपको मोहाली में जो है ये जुलाई में दिख जाएगा। लेकिन याद रखिएगा आपका काम बस ये है, इसका जो राइट आंसर तो ये तो जुलाई मिल गया आपको, लेकिन कौन से दो नए खेल स्टेडियम बनेंगे उनके नाम जरूर याद कर लीजिए। आप गूगल पे सर्च कर लेना, नाम याद जरूर कर लेना, एग्जाम में ये पूछा जाएगा।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। डब्ल्यू एच ओ ने अफगानिस्तान में कोविड जो वैक्स ड्राइव है ये शुरू करने वाला, ये कब से शुरू करेगा? देखिए अफगानिस्तान बहुत ही गरीब कंट्री है, तो ये जो कोविड वैक्सीन की शुरुआत करेगा ये करेगा जून से ये कैंपेनिंग स्टार्ट हो जाएगी, जहाँ पे अफगानिस्तान के लोगों को वैक्सीनेट किया जाएगा। डब्ल्यू एच ओ की तरफ से ये फ्री होगा। और finally the quick points of the day की बारी आ चुकी है। According to the recent report Chinese nationals hate which country the most. तो देखिए चाइना के लोग यूएसए को सबसे ज़्यादा हेट करते हैं, उसके बाद सरप्राइज सरप्राइज नहीं है कुछ भी, इंडिया को ये सेकंड नंबर पे ज़्यादा सबसे ज़्यादा हेट करते हैं। Recently Supreme Court recognise which of the following work as a profession. तो देखिए ये है प्रोस्टिट्यूशन, यानी कि वेश्यावृत्ति को जो है सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, ये प्रोफेशन है, जैसे कि टीचर, डॉक्टर, वकील वगैरह हैं, ये भी एक क्या है, प्रोफेशन है। अगला पॉइंट देखिए, India's first museum for the theatres to be build in which city. तो ये मुंबई में बिल्ड किया जाएगा। तो ये था आज का करंट अफेयर्स। आने वाले क्लासेस को रेगुलरली पाने के लिए प्लीज़ घंटी का बटन दबा दें, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है आपको, और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thank you so much.